एक वार पीटर ते उस दी वाइफ जैनी अपने बच्चेयां समेत पानी वाले जहाज रहीं सफर का रहे सी इस जहाज दे रहीं ओ किसे दूसरी जगा ते जा रहे सी ते उस जहाज दे वेच होर सौदे क्रीब होर भी मसाफिर सान जहाज पीटर दे बच्चे जहाज तों बाहर आचुके ते होर लास्ट उते सिर्फ पीटर ते जैनी ही जहाज वेच रहा गया ते उस दी पत्नी ने दो में हाथ जोड़े ते इस दो बाद ओवी जहाज रे नाड वेच ही डोब गई पीटर अपने बच्यानों बापस कार ले आया ते उनादी देख पाल कार लगा बच्याने मान वेच पीटर दे ले बहुत नफरत पार चुकी सी क्योंकि वो यह समझ दे सान के उनादी माँ पीटर दी वज़ा करके इस दुनिया वेच नहीं रह सकी जो जो वड़े हुन दे गए तो उनादे मान वेच जहे गाल बहुत चंगी तरा वेट चुकी सी इसलिए ओ अपनी मान दा कातर अपने पितानों ही समझ दे सान दुझे ही पासे पीटर ने हारों एक मुम्किन कोशश की ती जिसनाड़ों अपने बच्चेयानों दुनिया दिया सारी खुशियां दे सकदा सी बच्चेयान दी पालन पोशन कारदा कामते खोद नौकरी सारा कुछ खोद ही संबाल लेया होया सी ते बच्चेयां दे सेर कोई भी बोज़ कदे नहीं सी पैन दता वच्चेयां दी बदिया स्कूल वेच पड़ाई भी करवा रहा सी ते उन्ना नून कार वेच संभाल भी रहा सी वच्चेयां दे बच्चेयां दे जा रहा सी ता वो देखते सी कि साड़ा पिता हटे ली किन्नी मेहनत करदा है ते सानू भी संभाल दा है पर फेर भी इस सब्दे बावजुद भी उन्ना दे मानवेच अगर अपने पिता ली थोड़ा प्यार उमड़ा भी ता वो ए सोच के उत्ते ही दाब जानदा के उन्ना दी मान दा कातल उन्ना दा खुद पिता ही है वच्चे काफी बड़े हो चुके सी ते फिर एक देन पीटर दी तबियत जानक काफी जादा खराब हो चुकी सी दो तेन देन लंगे ता पीटर दी सहत होर जादा खराब हो गई ते उसनू हस पताल पार्ती कारना पया। पर आखर डैरी विचे जहां लिख्या की सी शायद ए सब पीटर ने हसब दाल जान तो एक दो दन पहला ही लिख्या सी क्योंकि उसनों शायद ए लग रहा सी के होनों हो कार बापस ठीक हो के शायद ना आ सके। पाणी देवेचे कल्या कदे विना छाट के होंदा। मैं ओहो इनना वड़ा फैसला एक मेंट दे वेच ही ले लेया। मैं तेरी कमीता नहीं पूरी कार सकदा पर मैं ओहर एक कोशिश कार दा हां जीचनाल मैं अपने वच्चियानू खोश राख सकां उन्ना दाप वेख चंगा बना सकां इसली मैं देन रात मेहनत कार दा हां ते उन्नानू चंगे स्कूल वेच भी पड़ा रहां। नाल ही मैं हर रोज अपने ही मान अंदर हा तेरे तों माफी मांग दा हां के मैं तेन्नू उसमें कला चाड़ देता जदो मैं तेन्नू बिचा सकदा सी। अपने पिता तों माफी मंगी ते उन्नानू एवी किहा के ऐसी जान गए हां के पिता जो अंदरों किन्ना भी दुखी होवे पर ओ अपना दोखा अपने बच्चानू कदे नहीं दिखांदा। अपने बच्चानू अपने गड़े लगा लिया फिर कोछ ही दिना बाद उन्ना दी सहत ठीक होनी शुरू हो गई। दे बच्चे अपने पितानू ले के खुशी खुशी उन्ना दे नाल रहन लगे। सुगाई सानू इस कहाणी तों सिख्या मिल दिया के एक पिता जो अपने बच्चानू बहुत प्यार कारदा है पर कदे दिखांदा नहीं। वो खोद किन्ना भी मजबूर के ओना होवे पर हार एक कोशिश कारदा जिसना अलसुदे बच्चे अदियां खोशियां पूरियां हो सकन उन्ना दा चंगाप वेखवान सके। तो 28 वरे की केरणा है अपने बिचार जरूर शेयर गारना।